Barbarella की वैकीनेस को कोहेरेंटली एक्सप्लेन करने के लिए मैं दो घंटे तक खाली पेज देखता रहा। फिर मैंने कहा, भाड़ में जाए कोहेरेंस और वीडियो स्ट्रक्चर, तुम लोगों को सीधा एब्जर्डिटी में डुबो देते हैं। Barbarella की शिप एक अननोन आइस प्लेनेट में क्रैश हो गई, वहां उसे ट्विंस बच्चियां मिलती है और बगल में ये रे फिश मस्त आलस कर रही है। एक रे मछली बर्फ के परत के ऊपर क्यों लेटी है, मुझसे सवाल ना पूछो। इन दोनों ने स्की बोर्ड उठाया, उसे स्ले बनाया और उस आराम करती रे फिश को रस्सी से बांध दिया और तड़ा इनकी राइड रेडी हो गई। इतने हरामी बच्चे एक मच्छी से भी मजदूरी करवा दी। फिर ये बच्चियां Barbarella को बंदी बना के अपने एरिया में ले गई, जहां उसे इन खंभों से बांध दिया और आगे ढेर सारी गुड़ियों को सेट करके रख दिया। क्या हो रहा है यहाँ अगर तुम नहीं भी पूछोगे फिर भी मैं बता दूंगा। इन गुड़ियों के दांत लोहे के हैं और ये बच्चे Barbarella को उनसे कटवा रहे हैं। <laughs> ऐसा क्रिएटिव टॉर्चर मेथड सौ का जिक्सॉ क्लाउन तक नहीं सोच सकता। टॉर्चर देख के इन बच्चों की बत्तीसियां निपोरना देखो। ऐसी खुशी सिर्फ अपने बड़े भाई बहनों को पेरेंट्स के हाथों मार खाता देखने में ही होती है। तुम बस इस पूरे सीन में Barbarella के एक्सप्रेशंस देखो। मैं अभी भी कंफ्यूज हूँ कि इसे दर्द हो रहा है या मजा आ रही है। वैसे तो दर्द होने के साथ मजा आना लड़कियों के लिए कोई नई बात नहीं हुई। तुम्हें इस यूनिवर्स का लव मेकिंग मेथड बताता हूँ। सबसे पहले लड़का लड़की को एक टाइप का पिल खाना पड़ता है। हाँ, इस पिल को क्रियाक्रम के बाद नहीं बल्कि पहले ही खाना पड़ता है और कोई जेंडर इनइक्वालिटी नहीं, दोनों को खाना है। उसके बाद अपने हाथों को जोड़ के ऐसे बैठ जाओ। थोड़ी देर बाद तुम सिंक हो जाओगे और उसी पोजीशन में बैठे बैठे दोनों के बदन ठिठुरने लगेंगे। चिपकने, कूदने, रगड़ने का सारा झंझट खत्म, जबकि असली मजा इन्हीं तीन चीजों में। खैर, इस अवस्था में बैठे बैठे तुम क्रिया में लीन होते जाओगे और अंत के एक्सप्लोजन के समय तुम्हारे सारे बाल खड़े हो जाएंगे, तो लड़की आप फेक भी नहीं कर पाएंगे। कुल मिला के समझ लो पूरी फिल्म में ऐसी छिछोरता भरी पड़ी है और बेस्ट बात है बिना पक्षपात के छिछोरता है। मतलब फिल्म के स्टार्टिंग क्रेडिट्स में ही Barbarella जीरो ग्रेविटी में अपने स्पेस सूट को उतारती है। और अगर तुम्हें जिज्ञासा हो रही है कि ये स्ट्रिपिंग कितने परसेंटेज तक जाने वाली है तो चिंता ना करो, पूरे सौ प्रतिशत तक जाएगी। फिर इस यूनिवर्स में एक ये टाउन है जहां लोगों ने खुद को दीवारों में चुनवा लिया है। अगर अनारकली जिंदा होती तो उसका फेवरेट टूरिस्ट स्पॉट होता ही है। यहाँ पे फिर एक अंधा परा घूम रहा है जो घोंसले में सोता है। Make sense? Typical space opera में लार्ज स्केल स्पेस बैटल होती है। Barbarella में ये लड़की इस अंधे परिंदे के साथ उड़ के स्पेसशिप को गन से उड़ा रही है। औरतें मस्त बिचके हुक्के फूंक रही और हुक्के का पाइप जिस कंटेनर से जुड़ा है वहां एक आदमी तैर रहा है। मर्द के एसेंस का नशा कर रही है ये। मेन विलेन अपने दुश्मनों को इस फ्यूचरिस्टिक मशीन में डालकर टॉर्चर करता है। तो कैसे काम करती है मशीन? यहाँ अपने विक्टिम को लेटाओ और फिर इस पियानो को बजाओ। जितना बढ़िया पियानो बजाओगे मशीन उतनी स्पीड में वर्क करती है। और टॉर्चर कैसे करती है? इंसानों को चरम सुख देके। आसान भाषा में ये मशीन विक्टिम को इतना सुख प्रदान करती है कि वो इतनी खुशी ना झेल पाए और परलोक गमन कर ले। इतनी क्रिएटिव फन फिल्म थी ये, ऐसे ऐसे नॉनसेंसिकल आइडिया से भरी है। एक एक सेट डिजाइन, एक एक शॉट इतना साइकेडेलिक सा फील देता है। भाई स्पेसशिप का कलर पिंक रखा गया है जो सेट में बिल्कुल अलग से स्टैंड आउट करती है। फिर वो लोहे की दांत वाली गुड़ियों का डिजाइन, रूम के बीच में ये अंडे जैसी चीज रखी है जो कि असलियत में पर्दा था, जिसके अंदर एक और झालरों का पर्दा है। इतनी प्राइवेसी तो बस एक यूट्यूबर को चाहिए रहती है। कुल मिला के मैं तुम्हें इस फिल्म का कोई भी फ्रेम रैंडमली उठा के दिखा दूंगा, तुम्हें आउटलैंडिश फील होगा। फिल्म देख के तुम्हें लगेगा कि डायरेक्टर ने इस वैकी स्पेस एडवेंचर को लिखने में सारी सीरियसनेस उठा के फेंक दी है और वो सिर्फ और सिर्फ फन करना चाहता है। Jane Fonda as a Barbarella बिल्कुल परफेक्ट थी। आधे फिल्म सिर्फ इसके एक्सप्रेशंस नहीं बेची है। Barbarella की रीमेक भी बनने वाली है, शायद अगले साल आनी है, जिसमें sydney sweeney कास्ट होने वाली है। सही बताऊं तो बेस्ट कास्टिंग डिसीजन है। बाकी तुम्हें कुछ नॉनसेंसिकल।
campy space opera film देखनी है जिसमें भर के छिचोड़ता भी हो, तो Barbarella तुम्हारे सामने जीरो ग्रेविटी में तैर रही है, जाओ देख मारो। अब वीडियो के एंड में स्पॉन्सर्स की बात कर दी जाए। इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है खुद मैंने। क्या उम्मीद कर रहे थे तुम लोग आखिर? क्या मेरे वीडियोस के पॉटी ह्यूमर को देख के तुम्हें सवाल आता है कि आखिर मुझे वेस्टर्न टॉयलेट पसंद होगा या ईस्टर्न? या फिर मेरी हॉरर वीडियोस को देखने के बाद तुम्हें मेरी फेवरेट चुड़ैल को पटाने की ट्रिक्स जाननी है? या फिर मेरी नॉन एनिमेस की वीडियो देख के तुम जानना चाहते हो कि मैं दिन में कितनी बार, तुम लोग समझ गए होगे कि क्या। तो मैंने डिसाइड किया है कि एक क्यू एन ए वीडियो बनाऊंगा। पहले सोचा था कि छह हजार नौ सौ सब्स में निकालूंगा, लेकिन पचपन सौ भी ठीक ही नंबर है। तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में तुम लोग अपने क्वेश्चंस लिख सकते हो, जेन्युइन क्वेश्चंस भी चलेंगे और बिना सर पाव के क्वेश्चंस भी चलेंगे। तो इसी के साथ अलविदा सामा, अब अगली वीडियो में तशरीफ दर्शाइएगा। बाय।
Barbarella!